दोस्तों, बवासीर एक ऐसी बीमारी है जिसके बारे में लोग बातें करते हुए हिचकिचाते हैं, बताते हुए शर्माते हैं, लेकिन ऐसा करना गलत है। टाइम रहते अपने डॉक्टर से विचार विमर्श करके इसकी दवाई करना बहुत ही ज़रूरी है। आज हम अपने वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि जो बवासीर है उसके लिए आप ऐसे कौन से उपाय हैं जिनको घर में करके राहत पा सकते हैं। प्यारे दोस्तों, बवासीर के लिए हमें सबसे पहले ये समझ लेना चाहिए कि अगर हमें कब्ज़ होती है तो ये इसका एक मूल कारण बन जाता है। इसीलिए हमें ना ज़्यादा गरिष्ठ भोजन करना चाहिए, ना ज़्यादा गर्म चीज़ें खानी चाहिए और साथ ही जिनको बवासीर है उन्हें ये ध्यान देना चाहिए कि वो अपने आहार में तरल पदार्थ ज़्यादा से ज़्यादा लें। आप अगर बवासीर की बीमारी से मुक्ति पाना चाहते हैं तो सबसे ज़्यादा आप लिक्विड लेना शुरू कर दें। आप जब लिक्विड लेना शुरू करेंगे तो आपको बहुत ही आराम मिलेगा। कम से कम तीन से चार लीटर पानी अवश्य पिएँ और रात में पाँच अंजीर को एक गिलास पानी में भिगो कर रख दें और उससे आप सुबह पानी को पी लें और अंजीर को चबा चबा कर खाएँ। अभी ठंड चल रही है, इसीलिए मैं आपको सौंफ और जीरे को भिगोने का उपाय नहीं बता सकती, वरना अगर आप गर्मियों में ये उपाय करते हैं तो इससे भी राहत मिलती है। इसके लिए आपको पाँच चम्मच जीरा या पाँच चम्मच सौंफ को तीन लीटर पानी में भिगो कर रख देना है रात में, और सुबह आप इस पानी को अच्छी तरीके से उबाल लें और इसे पूरे दिन में आप पिएं तो देखेंगे कि आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। फिर भी आप पानी का उपाय नहीं कर सकते तो पानी वैसे पी लें, लेकिन खाने के बाद एक चम्मच जीरा या फिर एक चम्मच सौंफ आप ज़रूर से ज़रूर लें। ऐसा करने से आपके शरीर में राहत प्राप्त होगी और आपकी ये जो बीमारी है ये दूर हो जाएगी। आप रात के समय एक गिलास गर्म दूध में एक चम्मच शहद मिलाकर और आवश्यकता अनुसार आप उसमें हल्दी मिलाएं और उसे गुनगुना ही पिएं। सुबह आप एक चम्मच शहद को एक गर्म पानी के गिलास में मिलाकर पिएं, जिससे आपकी कब्ज़ टूट जाएगी और इस तरह की, की दिक्कत नहीं होगी। आप खाली पेट एक गिलास ठंडा दूध लें कच्चा और उसमें एक नींबू को निचोड़कर तुरंत पी लें। इससे आपकी जो कब्ज़ में दिक्कत हो रही है उससे भी आपको राहत प्राप्त होगी। प्यारे दोस्तों, आप 25 किशमिश को लेकर इसे भिगो दीजिए और सुबह इस पानी को और किशमिश को चबाकर खा लीजिए और पानी को पी लीजिए, इससे भी आपको आराम मिलेगा।